नमस्कंढ बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में आज के इस वीडियो में सभी में यानि वारतिय स्टेट बैंक अपंडिया से जो भी पेंशन दारख अपनी पैंशन पाते हैं तो उना सभी मेंचम निजमHeelsन में यह एक नई वेबसाइट की है इस वेबसाइट का नाम है पेंशन से ब Independence टो भारति स्पेट ब्यांक्र वंपोंकॉफ में पूरी जानकार्या है इस वपसाइट पर आपको कौन क्यों सी सुविधायं मिलेगी इस website पर आप कैसे registration कर सकते है, registration करते वक्त आपको कौन-कौन सी information वहाँ पर देने होगी, तो इसके बारे में अभी मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हो, तो आप बले ही EPS 95 pension धारफ हो, या फिर government की किसी भी pension scheme से pension पाते हो, family pensioners हो, या फिर pensioners हो, तो आ मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो के साथ अंतर तक बने रही है, तो इसके बारे में आप सभी को पता चल सके, और इसी तरह के अपडेट जानने के लिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है, तो चलिए दोस्तों, स्टेट बैंक और इंडिया दोरा पेंशन धारकों के लिए पेंशन सेवा वेबसाइट की जो शुरुआत की गई है, तो इसके बेनिफिट क्या है, इसकी रजिस्टेशन की प्रोसेस क्या है, तो उसी के बारे में अभी हम इस सुडियो में पूरी जानका और इन से रिटाइड होने वाले कर्मचारियों का भुकतान भारतिय स्टेट बैंक और इंडिया की ब्रांचे से होता है, तो पेंशन धारकों की सुविदा के लिए द्वारा यह जो पेंशन वेबसाइट की शुरुआत की गई है, तो उसी के बारे में अभी मैं आपको इस पेंशन प्रोफाइल डीटेल इन्वेश्मेंट रिलेटेड डीटेल लाइफ सर्टिपिकीट स्टेटस प्रांजेक्शन डीटेल तो यह सारी सुविदाय जो हो मिल सकती है, तो यह यहां पर जो एक्स्टेंडेट बेनिफिट है पेंशन धारकों के लिए तो उसे भी अभी जान लेते हैं समेट्स अलर्ट और मोबाइल फोन विच पेंशन पेमेंट डीटेल पेंशन स्लिप तुरू इमेल और पेंशन पेंशन पेंग ब्रांच फैसिलिट्व तु सब्मिट लाइफ सर्टिपिकेट एड अनी ब्रांच और इंडिया जीवन प्रमान फैसिलिटी आपको जो वह रिश्vt कैसे करना है तो देख पार है कि रिशिस्टेशन के लिए आपको यहांपर यह वैब साइट है तो उस पर जो रजिस्टेशन का का ट्याव है तो उसें पर उसके बाद आपको यहाँ पर कौन पाते हैं ंमेल यूज्स आइड क्यूब लेंग सेंग ज उसे आपको वहाँ पर इंटर करना है तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पारे कि यहाँ पर आपको यूजर आईडी सबसे पहले क्रिएट कर लेना है उसके बाद आपका जो अकाउंट नमबर है जिसमें आपकी पेंशन क्रेडिट होती है तो आपको यहाँ पर इंटर करनी ह उसके बाद यहां पर step 2 आएगा तो उसमें भी आपको आपकी जो detail है वो submit कर दीनी है step 3 में भी आपको जो पूछी गई detail है तो उसे submit कर लेना है तो चलिए अभी जान लेते हैं कि यहां पर registration के लिए जो instruction है तो वो आपको कौन-कौन सी follow करनी है तो सबसे पहले आपको जो user ID create करना है तो उसमें कम से कम 5 character होने चाहिए आपका जो pension account number है आपकी जो date of birth है तो उसे आपको इंटर करना है आपका जो रजिस्टर email ID आपने आपकी ब्रांच में submit किया है तो उसे case and lower case alphabet numerical and special character उसके बाद आपको जो registration process है तो उसमें दो सवालों के जवाब जो देने हैं यह दोनों सवालों के जवाब आप ऐसे दीजे जो आपको याद रहे क्योंकि अगर आप बविश्य में किसी वज़े से आपका password जो भूल जाते है तो इन दोनों सवालों के जवाब आ आपका अकाउंट जो आपको activation कर लिना होगा अकाउंट एक्टिवेशन होने के बाद जो आपने वहाँ पर आइडी और password किया है तो उसे आप एंटर करके वहाँ पर जो लागिन कर सकते हैं तो चलिए अभी यहाँ पर जो अगली सुविधा दी गई है तो वह कौन सी है तो उसके बाद आपका इमेल आइडी है तो वह आपको वहाँ पर इंटर करके जो प्रोसेस है तो उसे फॉलो करनी होगी उसके बाद आप जो आपका password रिसेट कर सकेंगे तो यहाँ पर जो भी पेंशन धारक SBA अपनी पेंशन पाते है तो उनकी लिए SBA दोरा यह जो नई सु पर रिजिस्ट्रेशन करने में कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन में जो कॉंटक करने का लिंक दिया हुआ है तो उस पर क्लिक करके आप मुझे कॉंटक कर सकते हैं फिलाल आज के इस वीडियो में यह जानकारी अगर आपको उच्छी लगी है तो इसे बिखे और सभी पेंशन दारूकों के साथ 6 उनके साथ चल सके और यह जो नई दौर दो सभी पैंशन धारक ले कि शुरू की गई है का जैसा कि जानते हैं कि कर्मचारियों से खाश्मान से यहां उसे आप मेरे वीडियो के माध्यन से लेते आता हूँ इसके लिए अगर आपने चानल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्स्राइब करके रख लीजे ताकि वो विश्य में आप से जुड़ा हुआ जो भी अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे बेले मिल्सके